दोस्तों, हम सब जानते हैं कि दुनिया भर में जानवरों की कई प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से कुछ जानवर इतने cute और शांत होते हैं कि हमें उनके साथ खेलने का मन करने लगता है। दोस्तों, ज्यादातर लोग इनमें से कुत्ते या बिल्ली को पालना पसंद करते हैं, लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे विदेशी जानवरों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें देखकर आप इन्हें अपने घर लाना चाहोगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Number one, baby wombat. दोस्तों, यह प्यारा सा दिखने वाला जानवर जिसका नाम बेबी वॉम्पेट है, यह ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। यह काफी शांत और शर्मीले स्वभाव के होते हैं। हालांकि इनकी प्रजाति दिन प्रतिदिन विलुप्त होने की कगार पर है, लेकिन अच्छी बात यह है कि ऑस्ट्रेलिया और कुछ कंट्रीज में बेबी वॉम्पेट को पालना लोग काफी पसंद करते हैं, क्योंकि कई कंट्रीज में इन्हें अपनाने के लिए कोई कानून नहीं बनाया गया है। यह लगभग एक मीटर लंबे और इनका वजन लगभग बीस से चौंतीस किलोग्राम तक होता है। साथ ही इनके काफी छोटे छोटे पैर भी होते हैं। नंबर टू, बेबी टमंडुआ। दोस्तों, इस वीडियो में दिख रहे इस cute से जानवर का नाम टमंडुआ है। सेंट्रल और साउथ अमेरिका के जंगलों और घास के मैदानों में पाए जाने वाले ये जीव एंडीडर फैमिली का मेंबर है। इन्हें इंसानों के साथ खेलना काफी पसंद होता है और इसीलिए यह इंसानों के प्रति फ्रेंडली होते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि इनके पास कोई दांत नहीं होते। इनकी छोटी आंखें और गुलाबी रंग के पोर्स जिस पर काले धब्बों से पैटर्न भरा दिखाई देता है, यह सब चीजें मनुष्य को इस जीव की ओर अट्रैक्ट करते हैं। आपको बता दें कि टमंडुआ के पतले लंबे मुंह में लगभग सोलह इंच लंबी जीभ होती है। Number three, baby tiger. आप सोच रहे होंगे कि टाइगर को अपना पालतू बनाकर भला कौन अपनी मौत को दावत देगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स में पालतू टाइगर की मैच्योरिटी जंगल में रहने वाले टाइगर से ज्यादा हो गई है। बल्कि दुनिया में सबसे ज्यादा टाइगर को पेट के तौर पर पालने वाले इंसानों की तादाद सबसे ज्यादा हो गई है, जिनमें से कुछ सेलिब्रिटीज हैं जैसे कि माइक टायसन, जिन्हें जानवरों से बेहद लगाव है। हालांकि टाइगर की देखभाल करना काफी मुश्किल काम है। उन्हें सही से ट्रेनिंग देना और उनके खान पान का ध्यान रखना एक आम इंसान के लिए पॉसिबल नहीं होता। लेकिन दोस्तों, जरा इस बेबी टाइगर को देखिए जो कितना मासूम सा दिखाई देता है। इसे देखकर कोई भी भूल जाएगा कि ये इतने खतरनाक हो सकते हैं। दोस्तों, अगर हम इन्हें अच्छी परवरिश देते हैं तो यह जीवन भर हमारे दोस्त और वफादार बनकर ही रहते हैं। दोस्तों, क्या आप भी टाइगर पालना चाहेंगे? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। Number four, baby sloth. दोस्तों, स्लोथ दक्षिण व मध्य अमेरिका में पाए जाने वाले मध्यम आकार के एक शाकाहारी स्तन प्राणी हैं। यह अपने धीमी गति से हिलने के लिए प्रसिद्ध हैं और लोक कल्पना में इसे बहुत आलसी जानवर समझा जाता है। यह दो उंगली वाले स्लोथ विश्व के सबसे प्यारे विदेशी पालतू जानवर हैं। यही वजह है कि क्रिस्टियन बेल जैसी सेलिब्रिटी इन्हें पालतू बनाकर रखती हैं। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर इस cute बेबी स्लोथ के कई वीडियो पोस्ट की हैं, जिसे लोगों ने काफी पसंद भी किया है। आमतौर पर यह स्लोथ पत्ते, कीड़े और फलों को खाते हैं।
और आपके भी मन में यह सवाल जरूर आ रहा होगा कि क्या इन्हें पालना अवैध है, तो जवाब है बिल्कुल नहीं। यह अंतिम प्रजातियों में से एक है जिन्हें आप अक्सर संभालना चाहोगे। पर बेबी स्लोथ को पालतू बनाने के लिए आपको छह हजार डॉलर की मोटी रकम चुकानी पड़ेगी। Number five, baby llama. दोस्तों, अगर आप किसी कारणवश खुद को तनावग्रस्त महसूस करते हैं तो इस बेबी लामा से आपको जरूर मिलना चाहिए। यह सबसे बेहतरीन पेट्स में से एक है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि पहले के समय में इसे एक पालतू पशु के रूप में लोगों द्वारा उनका बोझा उठाने और उनके लिए पाला जाता था। दोस्तों, जन्म के समय बेबी लामा का वजन नौ किलोग्राम से चौदह किलोग्राम के बीच हो सकता है। यह इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि किसी सरल काम को कुछ ही प्रयासों में करना सीख जाते हैं। और अच्छी बात तो यह है कि इसे पालने के लिए आपको बहुत ही कम रख रखाव की आवश्यकता होती है। दोस्तों, लामा बहुत ही भावुक जानवर होते हैं। यह इंसानों के हाव भाव को तुरंत ही समझ जाते हैं और अगर आप इन पर चिल्लाते हैं या इनके साथ दुर्व्यवहार करते हैं तो यह आपसे बहुत दूर चले जाएंगे और कभी भी वापस लौटकर नहीं आएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। इन सभी जानवरों में से आप किसको पालना चाहोगे हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।